Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ नरम नरम फुली फुली इडली बनाने की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। और इस इडली को बनाने के लिए ना तो मैंने बैटर को धूप में रखा है, ना ही मैंने इसमें इनो ऐड किया है। इसमें ऐड किया है मैंने एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट जिसको डालने से और फेंटने से आपकी नरम नरम फूली फूली इडली बनकर तैयार होगी। और जब आप इसको मुँह में डालकर खाओगे तो ये मुँह में डालते ही घुल जाएगी। तो आइए देखते हैं इसकी झटपट रेसिपी। तो इसके लिए मैंने लिया है तीन कटोरी चावल। ये चावल इडली वाला चावल है जो किसी भी ग्रॉसरी शॉप में आसानी से मिल जाता है। अगर आपके पास नहीं है तो जो चावल आप रेगुलर यूज़ में यूज़ करते हो उसको भी डाल सकते हो। तो इसमें मैंने डाली है तीन कटोरी चावल और एक कटोरी urad dal. रेशियो आपको हमेशा ध्यान रखना है थ्री इज़ टू वन, तीन कटोरी चावल और एक कटोरी urad dal. उसके बाद इसको मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है और दो से तीन घंटे सोक कर दिया है। दो से तीन घंटे के बाद मिक्सर ग्राइंडर में डाल के मैंने इसका एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लिया है, स्मूथ सा बैटर तैयार कर लिया। आप देखो ये कितना स्मूथ है, इसमें कुछ भी दाना नहीं है चावल या urad dal का। आपको बिल्कुल इसी तरह सॉफ्ट स्मूथ सा बैटर तैयार करना है। इसके बाद इसमें मैंने डाला है स्वाद के अनुसार नमक और ये है वो सीक्रेट इंग्रेडिएंट मीठा सोडा या बेकिंग सोडा। इसका एक चम्मच आपको डालना है और उसके बाद आपको अपने बैटर को पाँच से सात मिनट तक अच्छे से फेंटना है। इस चीज़ का ध्यान रखना कि आपको बहुत अच्छे से इसको फेंटना है, लगभग पाँच से सात मिनट। पाँच से सात मिनट जब आप इसको फेंटोगे तो आप देखोगे कि आपका बैटर अपने आप फुला फुला और हल्का हो गया है, जैसे मैं फेंट रही हूँ। पाँच से सात मिनट फेंटने के बाद मैंने इडली का मोल्ड लिया है और उसमें तेल लगा के उसको ब्रश के हेल्प से अच्छे से ग्रीस कर दिया है। दूसरी तरफ इडली कुकर में मैंने पानी डाल के उसको गर्म होने के लिए कुकटॉप पे चढ़ा दिया है। सारे मोल्ड को अच्छे से ग्रीस करने के बाद इसमें मैं इडली का बैटर वन बाय वन करके भर दूंगी। आप देखो सीक्रेट इंग्रेडिएंट बेकिंग सोडा डालने के बाद बैटर की क्वांटिटी कितनी बढ़ गई है और ये कितना स्मूथ और रनी हो गया है। तो वन बाय वन करके इडली मोल्ड में मैं बैटर को भर दूंगी। इस तरह मैंने सारे मोल्ड में इडली के बैटर को भर दिया है और अब इनको इडली के कुकर में डाल दूंगी और लिड को लगा दूंगी। अब लो फ्लेम पे 15 मिनट तक इडली को स्टीम करूंगी। 15 मिनट के बाद आप देखो इडली हमारी बिल्कुल अच्छे से पक गई है। तो इसको मैं निकाल लूँगी और दो से तीन मिनट ठंडा होने के बाद डिमोल्ड कर लूँगी। चाकू के हेल्प से इडली को निकाल लूँगी और प्लेट में डाल दूँगी। आप देखो मैं चाकू के हेल्प से इडली को निकाल रही हूँ और अभी आपको मैं दिखाती हूँ कि हमारी इडली कितनी सॉफ्ट बनी है। आप देखो ये कितनी सॉफ्ट बनी है और कितनी दानेदार बनी है। पीछे इसमें कितने सारे होल्स हैं जिससे ये शो कर रहा है कि इडली हमारी बहुत ही सॉफ्ट बनी है, बहुत ही फूली फूली बनी है, बहुत ही नरम बनी है।
उसके बाद उसके बाद मैं प्लेट लगा लूँगी। तो प्लेट में मैंने सर्व की है फूली फूली नरम नरम इडली और उसके साथ सब्जियों वाला सांभर, जिसमें मैंने गाजर, बीन्स, टमाटर, प्याज, लौकी, भिंडी सब कुछ डाला था और यम्मी सा सांभर बनाया था बिल्कुल साउथ इंडियन स्टाइल में। और सांभर के साथ मैंने बनाई थी चना दाल और मूंगफली की चटनी। तो आप भी आइए और इडली खा लीजिए। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर में शेयर कीजिए। ये इडली बनाना बहुत ही आसान है और एक बार जब आप इसको घर में बना लोगे तो बिल्कुल बाहर में खाना बंद कर दोगे। तो I hope आप इडली घर में ही बनाओगे। Thank you, bye bye, have a nice day, enjoy your.